ते एक बार फिर 26 वड़के स्वास्त्री पीएस सिहिदेव ने ग्री मंत्री तामरद्धवज साहू के बयानों पर अपनी प्रतिक्रिया दिये है उन्होंने कहा है यहां मेरे चुनाव लड़ने से शायद कोई फर्क ना पड़े लेकिन यदि तामरद्धवज साहू जैसे लो उनके बयान के भी अलग-अलग माइने निकाले जा रहे हैं सुनिए उन्होंने क्या कहा बात भी थी उनका कहना था कि मैंने कई चीजों को कहा था लेकिन मीडिया ने च्छाट के दो लाइन निकाल दी मेरा कोई ऐसा आशे नहीं था वैसे इसमें कोई दो बात नहीं है कि मांठी जानी कि प्रिष्वी न λέशंड़ी मनेके 10-20 लोक चुनाओ के लिए य। डावेदार हो जाएंगे मेरा सकूझी जैसे वरिशतं मेरे जन प्रतिन धी इतना उनका कई बार मंत्री के रूप में कामकर चुके अपने समाज के अधेक्श के रूप में बहुत अच्छा उन्होंने साहु समाज में प्रदेश में काम किया था गापक समाज में इनकी बड़ी मानिता है तो ऐसे व्यक्ति चुनाओं नहीं लड़ेंगे अगर उनके जगा लड़ने वाले तो बिसों मिल जाएंगे, फरक कैसे नहीं पड़ेगा, तो तामरदद मेरी बात नहीं है, मेरे रहने नहीं रहने से कोई फरक नहीं पड़ेगा, ये मैं स्विकार करता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि तामरदद साहु जी किसी कारण से अगर च मेरे से बात करने वाली कोई बात ही नहीं थी इसमें, और जैसे आप मेरे से पूछ रहे हैं, तो मिडिया को हम लोग इतना संब्मान देते हैं कि कभी बी कुई बात आती है, तो हम लोग आधर पूरवक जवाब भी रखते हैं सामने उसमें कभी कभी जैसा साहू जी ने कहा एक अंश अगर निकल के रख दिया जाएगा रख तो उसका मतलब कोई और हो जाता है शायद उनकी ऐसी मंशा ना रही हो कहना वो कुछ और चाहरे हो बाकि सबका अपना-पना अकलन होता है और लोगों के बारे मे प्रक्रिया में अपने बारे में तो कुछ नहीं कह सकता ना उनके बारे में बिलकुल मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा मेरे बहुत ही सनहिल संबंद उन से हैं हम लोग कई अफसरों पर साथ काम करते हैं एक जगा साथ में हैं अभी पार्टी में भी सरकार में भी साथ में हैं व्यक्तिगत मेरे उनसे बड़े अच्छे संबंद हैं उनके टिपनी पर मैं बिलकुल कुछ कहना उचित नहीं समझता लेकिन ये तैह है कि ताम्रदस भाई जैसे जन्पत्निधी अगर किसी कारण से चुनाओ नहीं लड़ झाल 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 झाल